Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। आप अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे या खुश रहने की कोशिश ज़रूर करते होंगे, लेकिन अगर लव लाइफ रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम्स है, आपकी लव लाइफ में कुछ जैसे कि कठिनाइयाँ हैं या जैसा आपने सोचा था वैसा कुछ नहीं हो रहा है, या फिर हो सकता है कि एक दूसरे से आप अपने पार्टनर से या पार्टनर आपसे खफा है, एक दूसरे से बात नहीं करते हैं, चीज़ें नहीं ठीक हो रही है, आपने सोचा था कि सब कुछ ठीक होगा, हमारा फ्यूचर अच्छा होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, या फिर हो सकता है कि कुछ ना कुछ परेशानी है, कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स है, या फिर ऐसा आपको लगता है कि रिश्ता आगे हमारा कैसे रहेगा, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, तो जानने की कोशिश करेंगे इस tarot card reading में कि आपके पर्सन की करंट इमोशंस, current feelings क्या है आपको लेकर, इस रिश्ते में वो क्या चाहते हैं, क्या सोचते हैं आपको लेकर, ये जानने की सब कोशिश करेंगे। जनरल रीडिंग है तो जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। सब कुछ अपने ऊपर लेंगे तो आपका टेंशन बढ़ेगा। साथ ही साथ ये सभी ज़ोडिएक साइंस यानी कि सभी राशि वालों के लिए रीडिंग है, टाइमलेस भी है। जब भी देखेंगे इस वीडियो को आपकी सिचुएशन के साथ जरूर मैच करेगा। अगर आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, मुझसे जानना चाहते हैं अपने फ्यूचर के बारे में, लव लाइफ, करियर या जो भी सवाल है, तो मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर आपको व्हाट्सएप के ऊपर मुझे मैसेज करना है। तो चलिए जल्दी से उस व्यक्ति को याद कीजिए जिनके बारे में आपको जानना है। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं जितने भी मेरे व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन, उनके पार्टनर की क्या है current feelings. एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें। आर्क एंजल माइकल मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त जिस भी पार्टनर के बारे में सोचकर परेशान है, उनकी current feelings क्या है। एस ऑफ कप्स, मतलब ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं, इस रिश्ते को टूटना नहीं देना चाहते। मतलब इस, अगर आप सोच रहे हैं ना कि बहुत टाइम हो गया, पर्सन ये रिश्ता तोड़ेंगे, मुझसे बात नहीं कर रहे हैं, मुझे ब्लॉक किया है तो रिश्ता खत्म, ऐसा अगर आप नेगेटिव सोच रहे हैं तो पॉजिटिव वक्त आ रहा है। बहुत बड़ा बदलाव आपकी जिंदगी में आएगा और वो भी अचानक। एस ऑफ कप्स जो कि मेरा भी बहुत ज्यादा फेवरेट है, क्योंकि ये जब भी कार्ड आता है ना, कुछ ना कुछ अच्छा ही होता है आपकी जिंदगी में। तो भरोसा रखिए डिवाइन के ऊपर, भरोसा रखिए universe के ऊपर, भरोसा रखिए शिव जी के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर अच्छा वक्त है, आपकी ज़िंदगी में चीज़ें ठीक हो रही है। और अभी वो टाइम है जहाँ पर ऐसा आपको लगेगा ना कि मेरे सपने सब सच हो रहे हैं। धीरे धीरे ये पर्सन आपकी तरफ आने की कोशिश करेंगे। अगर आपको ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक कर सकते हैं। ये पर्सन ट्रैवल करके आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं। कमिटमेंट दिया है तो वो पूरा कर सकते हैं। कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है, बहुत ज़्यादा खुशखबरी जो कि आपने बेसब्री से इंतज़ार किया है वो अभी आपको मिलने वाली है। अचानक चीज़ें बदलेंगी, अचानक बहुत बड़ा बदलाव आपकी ज़िंदगी में आएगा। और एक कार्ड आपके पार्टनर के इमोशंस और फीलिंग्स को दर्शा रहा है जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है।
हो सकता है कि इसके पहले आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे थे, बिल्कुल बात करने का मन नहीं था आपके साथ, या फिर आपने अगर कोशिश भी की थी तो वहाँ से कुछ आंसर ही नहीं आता था, रिप्लाई नहीं आता था। लेकिन अभी ये पर्सन इस रिश्ते को बचाना चाहते हैं, इस रिश्ते में अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं। हो सकता है कि पहले इग्नोर किया है, हंड्रेड परसेंट पहले आपको इग्नोर किया है, अपनी धुन में जा रहे थे ये पर्सन, मतलब आपकी बात नहीं मानी है, या हो सकता है कि जैसा आप चाहते थे वैसी चीज़ें नहीं हो रही थी, कुछ बदलाव नहीं देख पा रहे थे रिश्ते में या पर्सन के स्वभाव में, तो अभी बदलाव आएगा क्योंकि ये पर्सन आगे आपके साथ खुशी से रहना चाहते हैं, आपके साथ ये रिश्ते को कंटिन्यू करना चाहते हैं, आपके साथ उनका फ्यूचर, उनको लगता है ना कि फ्यूचर बहुत खूबसूरत होगा, ये रिश्ता बहुत, अगर आपके साथ वो जैसे कि आगे बढ़ने के बारे में सोचते हैं, लॉन्ग टर्म बेसिस पर मैरिज हो सकता है या किसी भी टाइप का रिश्ता, तो उनको लगता है कि इस रिश्ते में उनका फ्यूचर अच्छा रहेगा, जो कि हमेशा आपने उनको कहने की कोशिश की है वही सेम अभी आपके पार्टनर आपके लिए सोच रहे हैं या फिर इस रिश्ते के बारे में सोच रहे थे। जैसे कि आप चाहते थे कि ऐसा ही हो, वैसा ही कुछ हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों कार्ड सबसे पहले पॉजिटिव आए हैं और दोनों कार्ड्स ऐसे कहते हैं कि नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी में हो रही है, बहुत ही अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। न्यू बिगनिंग भी है, डिवाइन ब्लेसिंग्स है, डिवाइन कनेक्शन हो सकता है और पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आते हैं। तो खुशी का कुछ ना कुछ आपको गुड न्यूज़ मिलेगी, खुश खबर आपको मिलने वाली है। ये दो कार्ड्स के थ्रू मुझे यहाँ पर पता चलता है। जो भी बुरा वक्त था आपके बीच वो पर्सन खत्म करना चाहते हैं, जैसे कि no contact था तो उसे खत्म करना चाहते हैं, अगर ब्लॉक किया था तो उसे खत्म करना चाहते हैं और एक अच्छा टाइम आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। देखिए यहाँ पर तीनों पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं और तीनों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिगनिंग है, न्यू बिगनिंग, एक नंबर का कार्ड, फिर से न्यू बिगनिंग, और ये जो डेथ का कार्ड है ये कहता है कि बुरा वक्त आप दोनों के बीच रहा है। हो सकता है कि गलती आपकी है, गलती आपके पार्टनर की है, इस रिश्ते में किसी की भी गलती हो सकती है, नो प्रॉब्लम। लेकिन अभी जो भी हुआ उसे भुलाकर आप भी एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और आपके पार्टनर भी भुलाकर सब कुछ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। हो सकता है कि आप उनको नहीं समझ सके, उनकी फीलिंग्स को नहीं समझ सके, या फिर वो आपकी फीलिंग्स को नहीं समझ सके। यहाँ पर मुझे कोई ना कोई डोमिनेटिंग लगता है। एक तो आप अपनी बहुत ज़्यादा चलाते हैं या फिर आपके पार्टनर, क्योंकि वो स्वभाव है आपका और प्लैनेट्स का इफेक्ट है, तो उसको आप कुछ नहीं कर सकते। हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा एटीट्यूड में बात करते हैं जो कि आपके पार्टनर को अच्छा नहीं लगता है, या हो सकता है कि वो करते हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे को समझेंगे और रिश्ता आगे बढ़ेगा, यही मुझे यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है। तो तेरह नंबर भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है।
क्या बात है, आज ऐसा लगता है ना कि बहुत पॉजिटिव वाइब्स यहाँ पर हैं आपकी। जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इस रीडिंग को देख रहे हैं, ऐसा लगता है ना कि आपकी ज़िंदगी बदलेगी, क्योंकि जब से रीडिंग स्टार्ट किया है सभी पॉजिटिव कार्ड्स हैं और न्यू डेक भी है। तो हो सकता है कि ये डेक आपके एनर्जी के साथ कनेक्ट हो रहा है और आपको ब्लेसिंग्स भेज रहा है। universe की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग्स आपकी ज़िंदगी में आएगा, बहुत सारे ढेर सारे आशीर्वाद आपको मिलेंगे। और जो चीज़ें या जो सपने आपके टूटे थे वो कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लगता है कि पूरा पूरा होने का वक्त अभी आया है। ये पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं। किसी को अगर बच्चा होने का वेट कर रहे थे, प्रेगनेंसी का वेट कर रहे थे, कोई कंसीव करना चाहता था, तो ये उनके लिए कार्ड है कि वहाँ पर उनको प्रेगनेंसी की न्यूज़ मिल सकती है, शादी हो सकती है, पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं। यहाँ पर छोटा बच्चा देख सकते हैं आप। तो फैमिली में प्रॉब्लम्स अगर थी, एडजस्ट नहीं कर पा रहे थे, जो कि मैरिड कपल्स हैं उनके लिए, तो यहाँ पर भी एक जैसे कि ना अच्छा वक्त आएगा, मिलजुल कर रहेंगे। या फिर अगर आप एक दूसरे के साथ एडजस्ट नहीं कर रहे थे, मतलब प्यार तो हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन स्वभाव कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा तेज हो सकते हैं। सन का कार्ड है ना, सन यानी कि सूर्य, सूर्य यानी बहुत तेज होता है सूर्य का, बहुत थोड़े से गुस्सा होता है, डोमिनेंस होता है। तो मैंने जैसे पहले भी कहा था, कोई डोमिनेटिंग गुस्से वाला आपके रिश्ते में ज़रूर है। एक तो आप या आपके पार्टनर, मैं फिर भी कहता हूँ कि गलती नहीं है आपकी, आपकी प्लैनेट्स वैसे हैं, आपका स्वभाव वैसा रहेगा, आपकी जन्मदिन जैसी है वैसा आपका रहेगा, आपकी कुंडली में जो है, आपके हॉरोस्कोप में जो है वो तो होकर ही रहेगा, उसे कोई बदल नहीं सकता क्योंकि वो आपकी डेस्टिनी है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि न्यू बिगनिंग है, नई शुरुआत है। और अगर कोई चाहता है ऐसे वाले डेक्स इस चैनल को कोई देना चाहता है, डोनेट करना चाहता है, गिफ्ट करना चाहता है, तो कर सकते हैं। मैं उस पर्सन का नाम यहाँ पर अनाउंस करूंगा। और कुछ कार्ड्स लेंगे। यहाँ पर है मैजिशियन का कार्ड, यानी कि जो भी मैनिफेस्टेशन आपने किया है, आपने मुझे लगता है कि बहुत वेट किया, इंतजार किया, दुआ मांगी थी कि इस पर्सन के साथ आपका रिश्ता फिर से जुड़े, खुश खबरी आपको मिले या पर्सन आपके प्यार को समझे, इस रिश्ते में एफर्ट्स डाले, तो वो चीज़ें हो रही है। इन्फिनिटी सिंबल ये कहता है कि अटूट रिश्ता है, मतलब ऐसा नहीं है ना कि आज तोड़ दिया और फिर से कल जोड़ दिया, ऐसा नहीं है। ये ऑन ऑफ सिचुएशन अगर है भी तो पर्सन आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर नहीं जा सकते। अगर ये आपके ध्यान में आता है कि पार्टनर आपको हमेशा के लिए छोड़ देंगे, हमेशा के लिए ब्लॉक रखेंगे, तो ये उनसे नहीं होगा। एक सर्टन टाइम होता है, एक सही वक्त आता है जहां पर इंसान की सोच बदल जाती है। तो यहाँ पर मुझे यही लगता है कि एक अच्छा वक्त आपके बारे में पॉजिटिव सोचते हुए नजर आते हैं पर्सन, और पॉजिटिव वक्त भी मुझे यहाँ पर दिखाई देता है जो कि आपकी जिंदगी बदलेगा, या जो आपने चाहा था वो धीरे-धीरे सब कुछ सही होते हुए, पॉजिटिव होते हुए मुझे नजर आता है। तो आपको ये फिर से न्यू बिगनिंग है, एक नंबर का कार्ड, नई शुरुआत आप लोग करने वाले हैं। इस रिश्ते में बदलाव आएगा, बहुत कुछ पॉजिटिव होगा, यही मुझे यहाँ पर नजर आता है। साथ ही साथ आपने विश्वास रखा है आपके प्यार के ऊपर कि मेरा प्यार सच्चा है, मैंने बहुत कुछ दिया इस रिश्ते में, तो मेरे पर्सन, मेरे पार्टनर मुझे इतनी आसानी से धोखा नहीं दे सकते, इतनी आसानी से इस रिश्ते को खत्म नहीं करेंगे। ये आपकी सोच यहाँ पर सच होते हुए नजर आती है और वो लौट कर आते हुए मुझे नजर आता है। यहाँ पर किसी किसी के लिए ऐसा मुझे लगता है कि आज ही के दिन कॉल मैसेजेस आ सकते, किसी किसी के लिए लगता है मुझे एक हफ्ते के अंदर हो सकता है, किसी किसी के लिए मुझे ये भी लगता है यहाँ पर कि 10 घंटे के अंदर कॉल मैसेजेस आ सकते हैं। थ्री ऑफ वॉन्ड्स यानी कि पर्सन आपको लेकर और फ्यूचर को लेकर बहुत ज्यादा सोच विचार कर रहे हैं। हो सकता है कि आपके साथ उनको रिश्ता जोड़ना है और लेकिन नहीं हो सका, या इस पर्सन ने रिजेक्ट किया या आपने रिजेक्ट किया, या आप दोनों ने मिलकर सोचा कि कुछ ठीक नहीं हो रहा है, ना तुम मुझे समझ रहे हो ना मैं तुम्हें समझ रही हूँ, ऐसा कुछ हो सकता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगा कि पर्सन दूर चले गए हैं, लॉन्ग डिस्टेंस एक तो हो सकता है ये रिश्ता, या पर्सन खुद दूर गए, चिढ़ कर गए हैं, रिश्ता तोड़ कर गए हैं, नाराज होकर आपसे दूर गए हैं। तो दूर जाने के बाद ये पर्सन फिर से लौट कर आने की एनर्जी यहाँ पर है। और ये 3 हफ्ते के लिए किसी किसी लोगों के लिए हो सकता है, क्योंकि जनरल रीडिंग है तो बहुत सारी एनर्जीज आ जाएंगी जो आपके फेवर में आ, काम करेगी। और जैसा जैसा आप क्लेम करते हैं, अब ये 3 नंबर है, अगर आप 3 नंबर को क्लेम करते हैं तो हो सकता है 3 घंटे में, 3 हफ्ते में, 3 दिन में कॉल मैसेजेस आए। तो इस तरीके से होता है। जो भी पॉजिटिव कार्ड्स हैं ना, वही आपको क्लेम करना चाहिए। तो ये पॉजिटिव कार्ड है जहां पर पर्सन कहीं पर भी हो, मुझे ऐसा लगता है कि वो दूर है, आपके पास नहीं है, आपके सिटी में नहीं है, कहीं ना कहीं दूर है आपके पार्टनर, और वो ट्रैवल करके आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं। आने वाले दिनों में आप देखेंगे इनका कॉल मैसेज आ सकता है, आपको कह सकते हैं अचानक कि मुझे आना है, तुमसे मिलना है, तुमसे बात करना है, ऐसा कुछ होने वाला है। बहुत ही पॉजिटिव मूड में मुझे दिखाई देते हैं पर्सन, पॉजिटिव सोच रहे हैं इस रिश्ते को लेकर, सीरियस होते हुए मुझे नजर आते हैं। और इनका फ्यूचर को लेकर जो फैसला है ना, वो नहीं बदलेगा अभी। बहुत ज्यादा सोच विचार करके, बहुत ज्यादा अपने ऊपर स्ट्रेस लाया इस पर्सन ने, आपके पार्टनर ने, और इनको अभी आगे बढ़ना है, वहीं पर नहीं रुकना है। या जो बुरा वक्त इन्होंने आपको दिया, या दोनों की वजह से आप दोनों अलग हो गए, हो सकता है किसी की भी गलती क्यों ना हो, रिश्ते में होता ही है, लेकिन एक दूसरे को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी ये पार्टनर कोशिश करना चाहते हैं आपको समझने के लिए, आपको टाइम देना चाहते हैं, आपको प्यार देना चाहते हैं, आपको एप्रिसिएशन करना चाहते हैं कि जो भी आपने एफर्ट्स डाले हैं इस रिश्ते में, जो भी आपने मेहनत की है इस रिश्ते में, जो भी आपने इस पर्सन को समझने की कोशिश की है, इस, इस पर्सन का आपने वेट किया है, बेसब्री से इंतजार किया है, तो ये सारी चीजें जो है, जो आपकी मेहनत है, वो रंग ला रही है और इस पर्सन को आपकी तरफ आना ही होगा, क्योंकि मैनिफेस्टेशन भी स्ट्रांग है। आपने देखा है कि मैजिशियन के बाद ये थ्री ऑफ वॉन्ड्स, यानी कि आपका मैनिफेस्टेशन इतना स्ट्रांग है ना, आपकी एनर्जी इतनी स्ट्रांग और पॉजिटिव है कि इस पर्सन को मजबूर करेगी आपकी तरफ वापस आने के लिए। जहां पर आपने उम्मीद छोड़ दी कि पर्सन नहीं आएंगे क्योंकि वो कहकर गए कि रिश्ता खत्म, तभी ये होगा कि ये पर्सन आपके सामने होंगे अचानक। तो ये अनएक्सपेक्टेड या अचानक बदलाव आपकी जिंदगी में आ रहा है। अचानक चीजें बदलेंगी और आपकी फेवर में होंगी चीजें, जैसा आपने सोचा है वैसा ही होने वाला है। और कुछ कार्ड्स लेंगे, प्लीज कार्ड शफल करते वक्त अपने पार्टनर का नाम जरूर लीजिए ताकि आपकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके। ब्यूटीफुल कार्ड्स है, देखिए ब्यूटीफुल एनर्जी आ रहे हैं कि पर्सन बहुत तेजी से आपकी तरफ आना चाहते हैं। इनकी जो स्पीड है आप देख सकते हैं, नाइट ऑफ सोर्ड्स कि डिसीजन बन गया कि किसी भी हाल में उनको जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंचना है। अभी ये हो सकता है कुछ भी सिचुएशन, फैमिली प्रॉब्लम्स भी है तो ये नहीं मानेंगे, उनको आना ही है। इनका फैसला हो चुका है। सोर्ड्स की एनर्जी यानी कि फैसला हो चुका है, इन्होंने सोचा है, इनके थॉट्स, इनके विचार आपकी तरफ इनको खींचकर लेकर आ रहे हैं। तो ये पर्सन बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी में है और जल्दबाजी में अचानक निर्णय लेने वाले हैं। अचानक फैसला होगा इस पर्सन का कि मुझे आना है वापस, इस रिश्ते को निभाना है, आगे तुम्हारे साथ ही मुझे जाना है, ऐसा ये कहने वाले हैं। तो यहाँ पर पॉजिटिव रिश्ता, पॉजिटिव, अ, जो वाइब्स है पर्सन की मुझे यहाँ पर फील होती है और रिश्ते में पॉजिटिविटी आ रही है। इस नंबर को आपको जरूर क्लेम करना चाहिए, 12 नंबर है या फिर 3 नंबर की एनर्जी भी हो सकती है। गुरु की एनर्जी को ये रिप्रेजेंट करता है, जहां पर पर्सन जो उनको अच्छा लगता है वही करना चाहते, ना कि किसी की बातों में आकर अपनी खुशियां कुर्बान नहीं करना है। ये पर्सन को अभी लगता है कि आपसे खुशी मिलेगी, आपके साथ रिश्ता अगर वो र-, रखेंगे तो उनका फ्यूचर अच्छा रहेगा, उनका भविष्य अच्छा रहेगा, उनको आगे जाकर जैसे कि पछतावा नहीं होगा। ये सोचा है इस पर्सन ने। यहाँ पर मुझे लगता है कि दूरियां थी, दूर गए थे और दूर जाने के बाद इनका प्यार जो आपके लिए है वो बढ़ गया। और अभी ये पर्सन को ऐसा लगता है ना कि उन्होंने गलत किया, आपसे दूर जाने का जो फैसला था वो बिल्कुल गलत था, क्योंकि एग्रेशन हो सकता है, थोड़ा सा गुस्सा हो सकता है और उस वक्त उनके समझ में नहीं आया, क्योंकि गुस्सा मतलब शैतान, और शैतान हमेशा आपसे गलत काम ही करवाएगा। तो यहाँ पर मुझे ये लगता है कि पर्सन जो तेजी से आ रहे हैं आपकी तरफ, ऐसा मुझे लगता है ना, ये दिखा रहा है कि इनकी जो फीलिंग्स, इनका जो लव, इनका जो प्यार मोहब्बत जो है वो बहुत ज्यादा है। स्ट्रॉन्ग इमोशंस यहाँ पर पर्सन की और सोच बदली हुई मुझे नजर आती है और ये पर्सन को ज्यादा टाइम आपसे दूर नहीं रहने देगी।
नाइन ऑफ कप्स, क्या बात है, यानी कि सपना, आपका जो विश है ना, जो भी आपने ख्वाहिश रखी है, जो भी सपना, वो पूरा हो रहा है। ये पर्सन पूरा करना चाहते हैं, आपको हर एक खुशी देना चाहते हैं। बहुत ही अच्छा वक्त नाइन ऑफ कप्स, यानी कि पर्सन ने अभी भी मूव ऑन नहीं किया है, ना ही पर्सन ने किसी और को आपकी जगह दी है जो कि आपके लिए बनी है, या जो प्यार वो आपसे करते हैं वो सिर्फ आपके लिए है। उतनी फीलिंग्स किसी और के लिए नहीं हो सकता है। तो अगर आप सोच रहे हैं ना कि इनकी ज़िंदगी में और कोई आया है या इनकी ज़िंदगी में और कोई इनको पसंद आया या किसी की तरफ गए, तो ऐसा बिल्कुल जो भी दिमाग में आपके है निकाल दीजिए, क्योंकि ये पर्सन आपका इंतजार कर रहे हैं। जब नाइन ऑफ कप्स आता है ना, यहाँ पर पर्सन के हाथ देखा आपने फोल्ड किए हैं, और ये बॉडी लैंग्वेज में ऐसा ही इसका अर्थ होता है कि पर्सन और किसी को अलाउड नहीं कर रहे अपने करीब आने के लिए। तो ये third party की तरफ बिल्कुल नहीं जाएंगे, किसी और से प्यार नहीं कर सकते, किसी और से शादी नहीं कर सकते, भले इनके ऊपर प्रेशर हो फैमिली का तो भी ये पर्सन नहीं मानेंगे। ये पर्सन को ना, आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा अटैचमेंट है आपसे। उनको ऐसा लगता है कि जो प्यार आपने दिया वो कोई और नहीं दे सकता। जितना भी आपने मेहनत की है या जितना भी आपने खुशी दी है इस पर्सन को, छोटी-छोटी बातें आपने याद रखी है पर्सन की, हो सकता है कि उनके मीटिंग्स के बारे में, उनके सफ़र के बारे में, या हो सकता है उनके कपड़ों के बारे में, या छोटी-मोटी चीज़ें आपने हर चीज़ का ख्याल रखा है इस पर्सन को हैप्पी रखने के लिए। तो वो कहीं ना कहीं पर्सन बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं कि हो सकता है कि ये पर्सन, पर्सन अभी कुछ बहुत ज़्यादा अचीव किया है, आ, बहुत ज़्यादा ये तरक्की की है इस पर्सन ने, और कहीं ना कहीं उसमें आपकी मेहनत यहाँ पर मुझे दिखाई देती है कि आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, उनकी जॉब के लिए ट्राई किया, या क-, जहाँ पर भी, अ, वैकेंसीज हैं या जहाँ पर भी इंटरव्यूज हैं, आपने उनको बताया कि यहाँ पर आपने सपोर्ट किया जो कि इनको किसी ने नहीं किया था। आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है इस पर्सन को, और आपकी वजह से ये पर्सन ने बहुत कुछ हासिल भी किया है। तो ये याद कर रहे हैं पर्सन कि अगर आप नहीं होते उनके साथ तो ये सब कुछ वो हासिल नहीं कर सकते थे, इतनी खुशियां इस पर्सन को नहीं मिलती थी, जो कि अभी वो बहुत ज़्यादा जैसे कि आपको मिस कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, और हैप्पी मोमेंट्स जो इन्होंने अचीव किया है, जो अचीवमेंट है, आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। एक हैप्पी कार्ड मुझे दिखाई देता है नाइन ऑफ कप्स, क्योंकि पॉजिटिव कार्ड है। यहाँ पर है फाइव ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि ब्रेकअप तो था, आप दोनों के बीच ब्रेकअप हुआ है, no contact सिचुएशन रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा पेनफुल रहा होगा आपके लिए, आपके पार्टनर के लिए। क्योंकि ऐसे ही जब आप किसी से प्यार करते हैं, किसी के साथ रिश्ते में रहते हैं और अचानक उस पर्सन को अगर आप छोड़कर जाते हैं तो ना आप खुश रह सकते हैं ना आपके पार्टनर।
यहाँ पर ऐसा लगता है कि उस वक्त दोनों के बीच कुछ ना कुछ नेगेटिव एनर्जी हो सकती है, दोनों के बीच जैसे कि एक दूसरे को नहीं समझ पा रहे थे, लेकिन आगे वक्त अच्छा था। आपने, मुझे ऐसा लगता है कि पार्टनर को रोकने की कोशिश की है कि आगे वक्त अच्छा रहेगा, सब कुछ ठीक होगा, लेकिन वो सुनने के मूड में नहीं थे, ऐसा मुझे लगता है। उनको सुनना ही नहीं था आपकी कोई बात, ऐसा भी मुझे लगता है। और पर्सन चले गए जो कि बहुत ज़्यादा हर्टिंग हो सकता है, आपका दिल तोड़ कर गए हैं। और मुझे ऐसा लगता है ना कि फिर भी आपने उम्मीद नहीं हारी है, इस पर्सन के सिवा और किसी के बारे में नहीं सोचा है और इस पर्सन का वेट किया आपने, जो कि आज आपके लिए एक गुड न्यूज़ आ रही है इसके वजह से, क्योंकि आपने वेट किया, विश्वास रखा अपने ऊपर, अपने प्यार के ऊपर, universe के ऊपर, जो कि अभी चीजें आपकी फेवर में बदलते हुए मुझे नजर आती है। और कुछ कार्ड्स लेकर देखेंगे। वाह, बहुत ही अच्छा कार्ड है, आप देख सकते हैं टू ऑफ कप्स, यानी कि फीलिंग्स खत्म नहीं हुई है, भले लड़ाई है, no contact है, बात नहीं करते हैं या एक दूसरे को देखना नहीं चाहते, या ऐसा कुछ हुआ है जहां पर पर्सन ने बोला कि मुझे तुम्हारा चेहरा फिर से नहीं देखना है, रिश्ता खत्म हो गया, ब्लॉक करता, डिलीट किया, ये वो बहुत कुछ हुआ, लेकिन प्यार यहाँ पर खत्म नहीं हो सकता। प्यार को डिलीट नहीं कर सकते आप। इंसान के नंबर को डिलीट कर सकते हैं, उनके फोटोज को डिलीट कर सकते हैं, आप ब्लॉक कर सकते हैं उनको सोशल मीडिया के ऊपर या कहीं सब जगह से ब्लॉक कर सकते हैं, लेकिन दिल को कैसे ब्लॉक करेंगे? दिल में तो ये पर्सन बसे हुए हैं आपके भी और आप उनके दिल में, तो उसको, उसको तो ब्लॉक नहीं कर सकते। वो यादें कैसे मिटा सकते हैं? उस, उसका तो कोई मतलब उसकी कोई रेमेडी नहीं है कि किसी की यादें मिटाना है, मुझे रेमेडी करनी है, तो उसके ऊपर कोई रेमेडी नहीं है, क्योंकि दिल में बसा है इंसान। हाँ, किसको भुला सकते हैं आप? अपने दुश्मन को भुला सकते हैं क्योंकि वो आपके लिए मायने नहीं रखता, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये पर्सन इंपॉर्टेंट है। इसने प्यार आपको दिया, भले वो कुछ घड़ी दिया है, कुछ दिन दिया है, या आपने उनको प्यार दिया है, तो ये अफेक्शन, लव, फीलिंग्स जो है वो खत्म नहीं हो सकती, ना डिलीट हो सकती है। तो यहाँ पर जितने परेशान आप रहे हैं इस पर्सन के लिए, उतना वो रहे हैं, क्योंकि ये सोलमेट कनेक्शन है। देखिए यहाँ पर दो नंबर को आपको जरूर क्लेम करना चाहिए, क्योंकि जितनी आपकी फीलिंग्स हैं उतनी ही आपके पर्सन की फीलिंग्स मुझे दिखाई देती है। इक्वल गिव एंड टेक होगा, होगा अभी इस रिश्ते में। बहुत ही पॉजिटिव यहाँ पर मुझे वाइब्स उस पर्सन की फील होती है आपकी भी, कि आप एक्सपेक्ट आपने किया था कि ये पर्सन आएंगे वापस, मुझे प्यार करेंगे, मुझे नहीं धोखा देंगे, मुझे नहीं छोड़ेंगे, तो वही हो रहा है। ये बैलेंस करना चाहते हैं। आप अभी आपको तकलीफ दिया है, लेकिन उस चीज का इनको अंदाजा है कि उनके बिहेवियर के वजह से आपको तकलीफ हुई है, उनके स्वभाव या उनका डिसीजन के वजह से आपको तकलीफ हुई है। ये सब पर्सन जानते हैं, पार्टनर आपके जानते हैं, और अभी वो वापस आना चाहते हैं। हो सकता है कि आप किस टाइप के रिश्ते में हैं मुझे पता नहीं है, लेकिन जिस भी टाइप के रिश्ते में आप हैं, आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं, आपके पार्टनर आपके बिना जीने के बारे में नहीं सोच सकते, आपके, आपसे अलग होकर खुश नहीं रह सकते। इतना तो मैं यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि ये आपके बिना खुश नहीं रह सकते। ये बिल्कुल अभी आपके कांटेक्ट में नहीं है, लेकिन ये पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनल है, क्योंकि स्टार्टिंग में ही एस ऑफ कप्स इनकी इमोशंस पर्सन रोते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्रॉप्स गिर रहे हैं, यानी कि पर्सन की इमोशंस हैं, रोते हुए नजर आते हैं, टीयर्स हैं। यहाँ पर भी सेम है कप्स की एनर्जी, यहाँ पर भी सेम है कप्स की एनर्जी। तो यहाँ पर इनकी इमोशंस और फीलिंग्स खत्म नहीं हुई है, ना ही कम हुई है। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि इंतजार बहुत ज्यादा है। इस रिश्ते में आपने इंतजार किया है हर घड़ी इस पर्सन का, ये पर्सन ने ऑन ऑफ सिचुएशन दिया होगा। यहाँ पर ये कार्ड मुझे ये भी कहता है ना कि आपको पता है कि ये पर्सन हमेशा हमेशा के लिए आपके नहीं हो सकते, लेकिन आपका प्यार है कि मान, मतलब दिल नहीं मानता या प्यार कम नहीं हो रहा है, ये मुझे फील होता है। हो सकता है कि पर्सन आपके पार्टनर मैरिड है, या हो सकता है कि आप कास्ट इश्यू हो सकता है जहां पर आपको पता है कि इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट नहीं करेगी। आप एक डिवोर्सी हो सकते हो जहां पर आपको लगता है कि इनकी फैमिली एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं इस रिश्ते में, लेकिन क्या करें, आपका प्यार कम नहीं होता है। आपको ये उम्मीद है कि भले हमारा रिश्ता शादी तक ना जाए, लेकिन एक पर्सन का मुझे साथ मिलेगा तो भी मुझे जीने में आसानी होगी। ये आपकी सोच यहाँ पर मुझे नजर आती है कि सोसाइटी में आप शादी नहीं कर सकते, शादीशुदा आप कपल नहीं हो सकते, लेकिन प्यार यहाँ पर कम नहीं हो रहा है, ऐसा मुझे फील होता है और आगे भी नहीं होगा। प्यार हमेशा, मुझे लगता है ना, हमेशा हमेशा के लिए रहेगा, इंतजार भी रहेगा। और इस पर्सन को खोने का डर मुझे यहाँ पर नजर आता है। साथ ही साथ आपके पार्टनर भी डरते हैं कि आप उनको छोड़कर जाएंगे। हो सकता है कि पहले वो आपको छोड़कर गए हैं, लेकिन अभी खुद वो डरते हैं कि आप कहीं उनको छोड़कर ना जाओ। बैलेंस आ रहा है, बैलेंस में आते हुए नजर आता है रिश्ता कि सब कुछ ठीक हो रहा है। चक्रास पर्सन के बैलेंस में आ रहे हैं, आपके पार्टनर के चक्रास जब बैलेंस में आते हैं ना, तो पर्सन एक्टिव हो जाते हैं। पर्सन की फीलिंग्स जो है वो फील कर पाते हैं, प्यार को महसूस कर पाते हैं, उनको आ, कौन से रास्ते पर वो जा रहे हैं उनके समझ में आता है कि मैंने क्या गलत किया, क्या सही किया। तो ये सब चीजें अभी पर्सन, जैसे कि उनकी अगर गलती है तो सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, अगर आपकी गलती है तो भी वो सब कुछ भुलाकर एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। मतलब इनका जो प्यार है ना वो बढ़ता जा रहा है क्योंकि चक्रास बैलेंस में आ रहे हैं। हार्ट चक्र ज्यादा करके जब लव रिलेशनशिप की बात आती है तो root chakra, heart chakra, third eye chakra, throat chakra, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं बैलेंस में होना।
ये जब बैलेंस में होते हैं तभी इंसान आपको सामने से प्रपोज कर सकता है, एक्सप्रेस कर सकता है या सकती है कि मेरे को तुमसे प्यार है, मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता, नहीं जी सकती। तभी कह सकता है जब उसका हार्ट चक्रा ओपन है या हील हुआ है। अगर उसमें ब्लॉकेजेस होंगे थ्रोट चक्रा में भी तो वो कह नहीं सकेगा, एक्सप्रेस नहीं कर सकेगा पर्सन और अंदर ही अंदर घुटता रहेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर मुझे लगता है कि अभी जो आप चाहते हैं वही होगा, क्योंकि बैलेंस आते हुए नजर आता है आपके रिश्ते में। और ये जो सत्रह नंबर है ना, आपके लिए बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव है। बॉटम ऑफ द डेक देख लेंगे कौन सा कार्ड है। टेन ऑफ सोर्ड्स। आप देख सकते हैं कि पर्सन अभी आपके बिना जीने के बारे में नहीं सोच सकते या इस रिश्ते को खत्म करने के बारे में जो फैसला लिया था इस पर्सन ने वो गलत है। पर्सन टूट चुके हैं, अभी वो नहीं रह सकते आपके बिना और नई शुरुआत जरूर हंड्रेड परसेंट चाहते हैं ये पार्टनर, क्योंकि बुरा वक्त रहा है जो कि कहीं ना कहीं आपको टेंशन देकर गया, आपको परेशान करके गया, साथ ही साथ इस पर्सन को भी परेशान करके गया है। तो ये पर्सन फिर से जो जिंदगी है आपके साथ गुजारना चाहते हैं, आपके साथ बिताना चाहते हैं, एक अच्छा वक्त, आपको हर खुशी देना चाहते हैं। अभी तक हो सकता है कि इग्नोरेंस बहुत बहुत था इस पर्सन की तरफ से, वो भी वो ठीक करना चाहते और एक हैप्पीनेस आपकी जिंदगी में आते हुए मुझे नजर आता है। तो यहाँ पर लकी नंबर्स की बात करेंगे। सबसे पहले लकी नंबर आपके लिए यहाँ पर आया है वो है तेरह नंबर, उसके बाद सत्रह नंबर, दो नंबर लकी है, नौ नंबर लकी है, एक नंबर के दो कार्ड्स हैं, तेरह नंबर आपके लिए लकी है, उसके बाद उन्नीस नंबर, तीन नंबर लकी है और बारह नंबर आपके लिए लकी है। ये आपकी बर्थ डेट्स हो सकती हैं या लकी नंबर्स हो सकते हैं। राशि की बात करते हैं, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि और कन्या राशि। उसके बाद जो राशि आई है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि। उसके बाद यहाँ पर जो राशि आई है एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि। और उसके बाद यहाँ पर है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि। यानी कि सभी बारह राशियां यहाँ पर आई हुई है। आपके लिए गाइडेंस चेक करेंगे, क्या गाइडेंस होगा आपके लिए। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए क्या गाइडेंस रहेगा, क्या गाइडेंस है आज मेरे व्यूअर्स के लिए। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स ये आपके लिए गाइडेंस है, यानी कि आपको एफर्ट्स आपने डाले हैं ना, तो अभी पर्सन एफर्ट्स डालेंगे या फिर इस रिश्ते में थोड़ा सा आपको एडजस्टमेंट करना होगा। अगर आप गुस्से में हैं और आप सोचते हैं कि पर्सन ने गलती की है तो उनको ही माफी मांगनी चाहिए, उनको ही आपके पास आना चाहिए, तो नहीं। यहाँ पर आपको गाइडेंस यही है कि जिसकी भी गलती हो, अगर आपके पार्टनर ने आपके साथ ऐसा किया और आप चाहते हैं कि उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया तो मैं भी करूंगा या करूंगी, तो उनमें और आप में क्या फर्क है।
आपकी आइडेंटिटी अलग है, आप उनके जैसे बिहेव करके अपने आप को उनके जैसे बनाने की कोशिश मत कीजिए। आप आप हो तो आप अपना जो है ना वो आइडेंटिटी, आप अपना प्यार दिखाने की कोशिश कीजिए कि मैं तुम्हारे जैसा नहीं हूँ, तुम्हारे जैसे नहीं हूँ, मेरा स्वभाव अलग है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। आप प्रूव कीजिए, ये आपके लिए गाइडेंस है। उनके जैसे बनने की कोशिश मत कीजिए। सिक्स नंबर आपके लिए बहुत ही ज्यादा लकी है, तो क्लेम कीजिए इस रीडिंग को। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.